Sliding windows.
So next topic is sewer inlets.
ठीक है।
Sewer inlets के बारे में हम डिस्कस करेंगे। इनलेट्स का मीनिंग तो हमें पता है। इनलेट्स मतलब anything which comes into it.
Are called
जो कोई भी स्ट्रक्चर जहाँ पर कुछ चीज़ एंटर होती है ना, तो उसको हम कहते हैं इनलेट। तो सीवर का जो सीवेज वाटर रहेगा, अगर वो वहाँ पर इनलेट हो रहा है तो उसको हम क्या कहते हैं, सीवर इनलेट। ठीक है, तो इसके डिफरेंट टाइप्स हैं। street inlets हैं सबसे पहला।
fully shutter जैसा होता है,
ठीक है, अभी देखो ये एक मेन रोड है आपका, जहाँ पर ये चौफुली बन रही है एक तरीके से। ठीक है, ये एक रोड है आपका मेन रोड।
ओपनिंग है और ऊपर की
सारे घर का जो गंदा पानी है, जो सीवेज वाटर है, वो कलेक्ट होगा एक जगह पे, और फिर ऐसे ही जितने भी हाउसेस हैं, इन सब हाउसेस के जो सीवेज वाटर हैं वो सब कलेक्ट होंगे और एक जगह पर आएंगे, और फिर वहां से वो कैरी हो जाएंगे कहाँ पर, स्ट्रीट सीवर में, जो गली का जो सीवर रहेगा वहां पे। तो वो कैसे कहते हैं, करते हैं, सबसे पहले देखो ये क्या है, ये वाला पोर्शन, ये जो मार्क किया हुआ है, ये आपका रोड का साइड है।
बंद होती है वो साइड में,
ठीक है, मतलब आपके प्लॉट की बाउंड्री है ये।
ठीक है।
ठीक है, यहाँ पर एरिया में आपका रेसिडेंस है, तो जो कोई भी आपका सीवेज वाटर है वो यहाँ पर कलेक्ट होगा इस पोर्शन में, ये वाले पोर्शंस में। ये सब क्या है आपके, these are the street inlets. ठीक है, तो ये street inlets में आपका ये पहले कलेक्ट हो जाएगा, और फिर ये सारे के सारे street inlets कनेक्टेड रहेंगे यहाँ पर सेंटर में, सेंटर ऑफ द रोड्स पे।
Pair of
और ये जो सेंटर ऑफ द रोड है, इसको जहाँ पर कलेक्ट हो रहा है उसको हम कहते हैं मैन होल। और मैन होल के बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया कि किस तरीके से वो बनाया जाता है, उसका कंस्ट्रक्शन किस तरीके से होता है, उसका वर्किंग किस तरीके से होता है।
window,
तो ऐसे जितने भी street inlets रहेंगे वो कनेक्टेड हो जाएंगे मैन होल्स में, और फिर मैन होल्स में पूरा का पूरा जो सीवेज वाटर है वो कलेक्ट होने के बाद में फिर जो स्ट्रीट सीवर रहेगी उसमें से वो कैरी होगा सीवेज और आगे फर्दर ट्रीटमेंट्स के लिए चला जाएगा। ठीक है, so first one is the street inlet.
it's a window
Street inlets are the openings in the street curb or gutter to collect the storm water and the surface wash flowing along the streets and convey it to storm or combined sewer by means of stoneware 25 to 30 centimeter in diameter.
of air
आपने कर्ब के बारे में पहले स्टडी किया होगा ना, देखो ये कर्ब इनलेट तो यहाँ पर है, यहाँ डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा। देखो ये है कर्ब इनलेट, इसके और भी टाइप्स हैं इनलेट्स के। कर्ब इनलेट है, Gutter इनलेट है, combined gutter and curb inlet. तो कर्ब इनलेट किसको कहते हैं, देखो ये जो साइड वॉक होता है रोड के ऊपर, ये प्लान में देखो, ये आपकी बाउंड्री हो गई प्लॉट की, और उसके बाद में एक पेवर ब्लॉक वगैरह लगा हुआ होता है, वहां पर आप पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक आपकी चलती है, इवनिंग में कुछ वॉकिंग वगैरह करते हैं, मॉर्निंग में वॉक वगैरह करते हैं, तो ये साइड वॉक लगा हुआ होता है, पेवर ब्लॉक वगैरह होते हैं। और फिर वहां पर साइड वॉक के बाद में एक गटर का जो टॉप पोर्शन है वहां पे एक आरसीसी का स्लैब रहता है और एक ये वर्टिकल ड्रॉप डाउन होता है।
और फिर ये वर्टिकल ड्रॉप डाउन के बाद में हमारा रोड्स का सरफेस स्टार्ट होता है।
बाथरूम में देखा होगा ऐसा लोअर स्टोरेज
तो ये वर्टिकल जो ड्रॉप डाउन है इसको हम कहते हैं curb. This is called as the curb.
मिल जाएगा तुम्हें।
और जो कोई भी रोड के ऊपर, रोड सरफेस के ऊपर कुछ वाटर है जो रेन वाटर की वजह से हो जाए या तो फिर और भी कुछ वाटर है, तो यहाँ से हम ओपनिंग्स प्रोवाइड कर देते हैं गटर में एंट्री के लिए।
बना बना लोअर
तो वो जो कुछ भी वाटर रहेगा रोड सरफेस पे से एंटर होके हमारे गटर में आ जाएगा और ये गटर में आने के बाद में ये साइड की गटर से फिर ये कैरी हो जाएगा कहाँ पर, सीवर्स में। तो इस टाइप ऑफ इनलेट को हम क्या कहते हैं, curb inlet. And curb is the part, this is the vertical part, इसको हम क्या कहते हैं, कर्ब। ठीक है, curb inlets are the inlets in which an opening is provided in the road curb for entrance of the storm water.
आप मानोगे नहीं हुआ।
ठीक है, these entrances are more suitable than the gutter inlets because less quantity of floating solids enter the catch water pits. यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये जो वर्टिकल पोर्शन है ना, यहाँ पर हम स्क्रीन्स वगैरह भी लगा देते हैं, जिसकी वजह से जो फ्लोटिंग मैटर्स वगैरह होते हैं ना वो एंटर नहीं कर पाते। एक तरह से स्क्रीनिंग होती है हमारे वाटर की, हम वाटर मतलब सीवेज वाटर की, और उसके बाद में फिर ये एंटर होता है।
Then what is advantage of lower window?
ठीक है, दूसरी टाइप होती है इसकी गटर इनलेट।
It is useful to maintain privacy as per the requirement.
गटर इनलेट में जो एंट्री होती है ना वाटर की, वो इस तरीके से होगी।
Now light even though it is closed,
ये साइड वॉक है हमारा, और साइड वॉक के बाद में यहाँ पर कोई स्लैब नहीं होता, ये डायरेक्टली ओपन होता है।
if the small area is called it's called it's called is wanted,
यहाँ पर ये वर्टिकल वॉल्स है हमारी गटर की, और यहाँ पर ये जो रोड सरफेस से जो कोई भी वाटर है वो डायरेक्टली आएगा और वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में ये एंटर करता है गटर के अंदर।
heavy gate or light gate protection. Circulation of air
ये फर्क है।
This is our
कर्ब इनलेट के अंदर एंट्री ऑफ वाटर किस तरीके, किस डायरेक्शन में होगी, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में होगी।
और
इस तरीके से एंटर कर रहा है हमारा सीवेज वाटर और फिर वर्टिकली डाउनवर्ड हो रहा है। लेकिन गटर इनलेट के अंदर डायरेक्टली वर्टिकली डायरेक्शन में डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो रहा है और ऊपर से कोई स्लैब वगैरह नहीं होता, जिसकी वजह से कुछ फ्लोटिंग मैटर जो कुछ भी रहेंगे रोड सरफेस के ऊपर वो सारे के सारे इसके अंदर इंटर कर जाते हैं।
मेटल की फ्रेम प्रोवाइड करते हैं। Generally these are provided in the
तो एंड इसके बाद में यहाँ पर आने के बाद में ये सीवर से कनेक्टेड होता है, वो सीवर में चला जाता है।
staircase tower.
These are placed directly below the road gutter and storm water directly enters into them from the top. ठीक है, These inlets are provided with cast iron gratings at their top to prevent the floating water. हम यहाँ पर जो टॉप सरफेस है ना, यहाँ पर हम कास्ट आयरन की ग्रेटिंग्स हम प्रोवाइड कर सकते हैं, एकदम से इसको ओपन तो नहीं छोड़ सकते हैं, तो कुछ ग्रेटिंग्स वगैरह हम प्रोवाइड करते हैं टॉप के ऊपर, लेकिन फिर भी यहाँ पे चांसेस होते हैं कि कुछ फ्लोटिंग मैटर है वो उसके अंदर एंटर कर जाए।
मतलब मेटल की फ्रेम होती है, उसमें सेट रहता है, उसको क्या कहते हैं, सेट सेक्शन बोलते हैं। मेटल फ्रेम होती है उसमें आप
नेक्स्ट टाइप जो है वो combine gutter and curb inlet, दोनों का कॉम्बिनेशन।
मेटल विंडो है,
ठीक है, अब देखो तो दोनों का कॉम्बिनेशन कैसे होगा।
उसमें आप ग्लास
ये आपका साइड वॉक है, साइड वॉक के बाद में यहाँ पर ये वर्टिकल डायरेक्शन में ये, ये देखो, दिस इज वर्टिकल ड्रॉप, ये वर्टिकल ड्रॉप को ही हम क्या कहते हैं, कर्ब इनलेट। और ये क-, वर्टिकल ड्रॉप के बाद में यहाँ पर कुछ पोर्शन है जहाँ से डायरेक्टली एंटर करने वाला है हमारा सीवेज वाटर। तो देखो यहाँ से कर्ब के पास में से हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एंटर होगा और ये गटर इनलेट के पास में से वर्टिकल डायरेक्शन में एंटर करेगा, और ये हमारी रोड लेवल है। ठीक है, यहाँ से सीवेज आएगा।
और यहाँ पर आने के बाद में यहाँ पर अक्यूमुलेट होगा और अक्यूमुलेट होने के बाद में ये कनेक्टेड हो जाएगा हमारे सीवर में, मैन होल्स में, जो कोई भी चीज़ है वहाँ पर चला जाएगा।
Aluminium ना उसमें Aluminium track into slab
तो so this is the combined gutter and curb inlet. तो ऐसे तीन टाइप्स हैं हमारे इनलेट के, एक है कर्ब इनलेट और दूसरा है गटर इनलेट और तीसरा है combined gutter and curb inlet.
into which protects beyond the face of the external wall circular, rectangular, triangular or polygonal plan.
ठीक है।
They are.